अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम RHCSA का लेक्चर नंबर 16 स्टार्ट करेंगे। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने देखा था कि हम अपनी मशीन को किस तरह ऑटोमेट कर सकते हैं, उसके ऊपर किस तरह स्केड्यूलिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उसके अलावा क्रॉन जॉब्स देखी थी, ऐड जॉब्स देखी थी, नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल देखा था, एनटीपी सर्वर हमने देखा था। उसके बाद टाइम की सर्विसेज देखी थी, किन किन कमांड्स के थ्रू हम अपना अपनी सिस्टम का टाइम सेट कर सकते हैं। उस डेट डेट की कमांड देखी थी, फिर उसके अलावा टाइम डेट सीटीएल की कमांड देखी थी, एच डब्ल्यू क्लॉक की कमांड देखी थी। इसके बाद हमने देखा था कि हम अपनी मशीन का जो बूट लोडर है उसको किस तरह मॉडिफाई कर सकते हैं। तो आज हम दोबारा बूट लोडर को मॉडिफाई करते हैं। तो सबसे पहले हम बूट लोडर को एक दफ़ा मॉडिफाई कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लेक्चर नंबर 16 स्टार्ट करते हैं। तो मेरे पास जल्दी से जो पहले मैंने लास्ट टाइम जो डीवीडी हमने माउंट की थी, पब के फोल्डर के अंदर हमने कॉपी की थी, ये सारी की सारी जो डीवीडी मैंने पब फोल्डर के अंदर कॉपी की थी, ये सारी की सारी मैं रिमूव कर देता हूँ। ठीक है, ये मेरे पास सारी की सारी रिमूव होगी। अब इसके अंदर मैं लेटेस्ट जो डीवीडी है रेड हैट की 7.4 जो है या 7.5 जो भी है लेटेस्ट, वो मैं इस पर कॉपी करता हूँ। D F minus H run media root CentOS, तो मैं सारी डीवीडी कॉपी कर लेता हूँ। C P minus R V slash var F T P pub, ये मेरे पास डीवीडी सारी कॉपी हो गई। इसके बाद युम लिस्ट करता हूँ, तो ये मेरे पास सारी की सारी, ठीक है, ये मेरे पास सारी रेपो अपडेट होगी। अब मैं चलाता हूँ युम युम अपडेट चलाने से पहले, कर्नल अपडेट करने से पहले लास्ट लेक्चर के अंदर हमने देखा था कि जब हम बूट लोडर का सवाल आता था एग्जाम के अंदर, वो सिर्फ आपको अपडेट कर्नल का वर्जन अपडेट करना होता था और नए कर्नल के वर्जन के साथ मशीन को रीबूट करना होता था। पहले कर्नल का वर्जन मैं दिखा देता हूँ। Uname minus one three point ten point zero dash three two seven है। जो लेटेस्ट वर्जन आया कर्नल का वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वो क्या इस टाइम पड़ा हुआ है। L S var F T P pub के अंदर ग्रेप कर्नल, अच्छा ठीक है, हमारे एफ टी पी पब के अंदर पैकेजेस के अंदर ग्रेप कर लेते हैं, ग्रेप माइनस आई कर्नल। तो ये मेरे पास कर्नल का जो वर्जन है वो three point ten point zero dash eight six two है। तो पहले मेरी जो मशीन बूट होती है वो कर्नल के वर्जन के साथ three point ten point zero dash three three two seven. मैं आपको दिखा देता हूँ रीबूट करके एक दफ़ा मशीन। ये देखिए, ये मेरे पास जो इस टाइम ये मशीन है, ये ऊपर जो कर्नल आ रहा है version three point zero, three point ten point zero dash three two seven. तो ये मेरे पास नहीं, ठीक है। तो हम इसको अपडेट करेंगे तो लेटेस्ट वर्जन के साथ ये मेरी मशीन बूट होती है। Root user name root, password का रेड हैट। ठीक है, मैंने अब कर्नल का वर्जन चेक करा दिया। इसके अलावा हम एक और चेक कर लेते, कैट ग्रेप की फाइल के अंदर जाके चेक कर लेते, cat boot grep to grep dot C F G. तो इसमें हमने जो लास्ट चीज़ देखी थी लास्ट टाइम, वो हमने ये चेक किया था। कर्नल का वो जो वर्जन है V M Linux, V M Linux kernel का नाम है, इसका जो वर्जन है three point ten point zero dash three twenty seven. हम इसको यहाँ पर अपग्रेड करेंगे तो ये हमारे पास ये दूसरे नंबर पे आ जाएगा और जो अपग्रेड किया होगा वो पहले नंबर पे आ जाएगा। तो अपडेट करते हैं, यम अपडेट कर्नल। अभी कर्नल की जो जितनी जो लेटेस्ट वर्जन है कर्नल, ये इसका, ये इसकी इंस्टॉलेशन, ये वर्जन उसका आ गया। तो उसके से उसके अकॉर्डिंग जितनी भी उसकी डिपेंडेंसीज थी ये सारी की सारी वो डिपेंडेंसीज आ गई। तो मैं इसको येस करता हूँ।
ठीक हो गई है, हमारे पास कर्नल अपग्रेड हो गया। कर्नल का वर्जन चेक कर लेते हैं। अपग्रेड कर, करने के बाद क्या आया, three three point ten point zero dash three twenty seven. पहले क्या था हमारे पास, तो अभी भी पहले भी यही था थ्री ट्वेंटी सेवन, अभी भी यही, क्योंकि उसकी वजह यह है क्योंकि अपग्रेड यहाँ पे क्यों नहीं शो कर रहा, क्योंकि उसकी वजह यह है क्योंकि हमारे पास जो मशीन बूट हुई है वो पुराने कर्नल के वर्जन के साथ बूट हुई है। अब हमने क्या करना है, अपनी मशीन को नए कर्नल के वर्जन के साथ बूट करना है। तो vim E T C sorry vim boot grub two grub dot C F G. तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए अब यहाँ पर हमारे पास दो एंट्रीज आ गई। पहली एंट्री जो थी वो पहले कर्नल की जो एंट्री थी वो three point ten point zero dash three twenty seven थी। अब इसकी एंट्री के आगे three point ten point zero dash eight sixty two आ गई। अब ये एंट्री क्या होगी, एट सिक्सटी टू आ गई। एट सिक्सटी टू वाला जो कर्नल का वर्जन है ये टॉप पर है। अब जब भी मेरी मशीन बूट होगी तो नए वर्जन के साथ बूट होगी। अगर तो ये दूसरे नंबर पे आएगा तो हम इसको फर्स्ट नंबर पे अपडेट करेंगे। इसी तरह से पूरा का पूरा इसका जो पैरामीटर है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सारा कॉपी पेस्ट करके टॉप पर लिख देंगे। इसी तरह ये जिस तरह ये सब सारा का सारा ये इसका पैराग्राफ है ये सारा टॉप पे लिख देंगे। अगर मैंने three point three twenty seven version के साथ चलानी है तो मैं इसको टॉप पे लिख दूंगा। अगर मुझे एट सिक्सटी टू वर्जन के साथ चलानी है, ये पूरा का पूरा पैराग्राफ मैं यहाँ पे कॉपी करके टॉप पे लिख दूंगा तो वो मेरे पास उस वर्जन से मेरी मशीन बूट हो जाएगी। तो मैं इस फाइल को क्लोज़ करता हूँ। तो एक दफ़ा हम मशीन को दोबारा रीबूट करते हैं। तो रीबूट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ कि मेरे पास जो डीवीडी मैंने लगाई थी वो मैंने सेंटोएस की लगाई थी। ये सेंटोएस की डीवीडी है। रेड हैट और सेंटोएस में कोई फ़र्क नहीं है। रेड सेंटोएस रेड हैट वालों का एक कर्नल यूज़ करता है तो बोर्ड, क्योंकि सेंटोएस एक फ्री ओपन सोर्स है, तो जो रेड हैट है वो लाइसेंस है। तो पैकेजेस सेम वही हैं, कर्नल भी सेम वही है, उसका ग्रब बूट लोडर भी सेम वही है, कोई फ़र्क नहीं है दोनों में, सिर्फ एक ओपन सोर्स है और एक इंटरप्राइज एडिशन है। तो मैं इसको मशीन को रीबूट करता हूँ। तो जब ये देखें मशीन रीबूट हुई है तो मेरे पास दो कर्नल आ गए हैं। यहाँ पर एट एट एटी सिक्स आ गया और एक थ्री ट्वेंटी सेवन आ गया। अगर मैं यहाँ पर मशीन को स्टॉप नहीं करूँगा तो ये मेरे बाय डिफ़ॉल्ट जो होगा वो एट सिक्सटी टू के साथ ही मशीन बूट हो जाएगी। तो मैं इसको एट सिक्सटी टू के साथ ही बूट करता हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर सवाल यही आता है कि अपने कर्नल का वर्जन अपग्रेड करो और लेटेस्ट कर्नल के वर्जन के साथ मशीन को रीबूट करो।
बूट नहीं बूट करो। तो हमारे ये हमने वही सेम तरीकाकार किया, लेटेस्ट वर्जन को कर्नल के वर्जन हमने मशीन को रीबूट किया। रीबूट करने के बाद जब मशीन बूट हुई तो वो ऑटोमेटिकली नए कर्नल के वर्जन के साथ रीबूट होगी। तो अब हम अपना topic chapter number sixteen lecture number sixteen start करते हैं, KVM का, विजुअलाइजेशन का, KVM और विजुअलाइजेशन। इस लेक्चर के अंदर क्या चीज़ें हमने कवर करनी है, मैनेज KVM, KVM के अंदर यानी जो जो हमारे पास वर्चुअल मशीन्स बनेंगी वो हम उनको किस तरह मैनेज करेंगे। Configure a physical machine to host virtual guest machine के हम फिजिकल मशीन को का होस्ट जो है वो उसको वर्चुअल मशीन्स के साथ किस तरह उनको कॉन्फ़िगर करेंगे। Install Red Hat Enterprise Linux system as virtual guest के जो हमारे पास रेड हैट की जो मशीन है उसको हम किस तरह as a virtual machine install करेंगे। वर्चुअल गेस्ट का मतलब यही, वर्चुअल गेस्ट या वर्चुअल मशीन का मतलब एक ही है। उसके बाद दूसरा तीसरा हमारे पास चौथा टॉपिक है हमारे पास configure system to launch virtual machine as boot. जो हमने वर्चुअल मशीन क्रिएट की हैं उनको कॉन्फ़िगर करो बूट टाइम के ऊपर। जब मेरे पास फिजिकल मशीन मेरी जो मेरे पास होस्ट मशीन है वो मेरे पास जब मशीन बूट होगी तो मेरे जितनी भी मेरी वर्चुअल मशीन है वो भी मेरे पास ऑन बूट टाइम पर बूट हो जाए। यानी इसका मतलब ये है कि जब मेरी फिज़िकल मशीन जो है, जो जो होस्ट मशीन है जिसके ऊपर मेरे KVM चल रहा है, वो जब बूट होके ऑन होगी तो जितनी भी वर्चुअल मशीन्स बनी हुई हैं वो भी सारी ऑटोमेटिकली बूट हो जाए। Access access of virtual machine console के हम वर्चुअल मशीन का जो कंसोल है उसको किस तरह एक्सेस करेंगे। Start and stop virtual machines के जो हमारे पास वर्चुअल मशीन्स हैं उनको स्टार्ट और स्टॉप किस तरह किया जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे पास विजुअलाइजेशन क्या चीज़ होती है। Virtualization allow, allow multiple operating system instance to run constantly on a single computer. It means uh, it is a mean or separate hardware from a single operating system. पहले हमारे पास क्या होता था कि जब भी हमने अगर अपनी मशीन के ऊपर मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम करने होते थे तो हमें मशीन हमें डुअल बूट करनी पड़ती थी, अपनी अपनी अपने हार्डवेयर को डुअल बूट करना पड़ता था, अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को अपने हार्ड ड्राइव में से कुछ स्पेस को एम्प्टी छोड़कर उसके अंदर हमें दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम करना पड़ता था, जो ऑन बूट टाइम के ऊपर हम डिसाइड करते थे कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम चलाना है। विजुअलाइजेशन की मदद से क्या हुआ कि हमारे पास एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसके अंदर हमने कोई भी हाइपरवाइजर इंस्टॉल कर लिया, उस हाइपरवाइजर के ऊपर डिफरेंट हमने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लिए। तो अब इसमें हमारे पास ये नीचे जो डायग्राम है इसमें देखिएगा ये दो चीज़ें हमारे पास, एक पहले बिफोर विजुअलाइजेशन, विजुअलाइजेशन से पहले हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम का आर्किटेक्चर क्या था, किस तरह काम करता था? सबसे पहले हमारे पास ये नीचे हमारे पास जो चीज़ें लगी हुई हैं, हार्डवेयर लेवल पर क्या क्या लगा हुआ, हमारे पास सीपीयू लगा हुआ, मेमोरी है, निक है, लैन कार्ड लगा और हमारे पास एक हार्ड डिस्क है। इसके ऊपर हम अपना ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास इंस्टॉल करते थे। कोई भी operating system x eighty six sixty four bit operating system use करते थे या thirty two bit operating system use करते थे। फिर ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर हम हमारे पास डिफरेंट एप्लीकेशन चलती थी, जिस तरह वेब की एप्लीकेशन है, फायरफॉक्स आ गया, क्रोम आ गया, मोजिला आ गया, इसके अलावा सफारी है, या और डिफरेंट एप्लीकेशन हैं जो हम यूज़ करते थे, वो सारी की सारी हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर रन हो रही होती थी। तो सिंगल ओएस पर मशीन, कि हर मशीन के ऊपर सिंगल ओएस होगा, hardware and software tightly coupled होंगे, कि जो जो हमारे पास हार्डवेयर होगा सॉफ्टवेयर होगा वो आपस में टाइटली कपल्ड होंगे। उसके बाद running multiple application on same machine often create conflicts, कि हमारे पास हमने एक मशीन के ऊपर मल्टीपल एप्लीकेशन चलानी होती थी तो वो हमारे पास अक्सर बीच में कन्फ्लिक्ट आ जाता था। अंडर अंडर यूटिलाइज रिसोर्सेज, के हमारे पास जितने रिसोर्सेज होते थे उसको अंडर यूटिलाइज, उस पूरे के पूरे हमारे पास मशीन के रिसोर्सेज यूज़ नहीं हो रहे होते थे। इनफ्लेक्सिबल एंड कॉस्टली इंफ्रास्ट्रक्चर, कि इसके अंदर हमारे पास जो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर होता था वो सारा का सारा हमारे पास कॉस्टली आता था, क्योंकि अगर मैंने पास मैंने दस ऑपरेटिंग सिस्टम चलाने हैं, फ़र्ज़ करो अगर मेरे पास दस ऑपरेटिंग सिस्टम चलाने हैं तो मुझे दस हार्डवेयर बाय करने पड़ेंगे मार्केट से, तो मैं हर हार्डवेयर के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट ओएस चलाऊंगा, डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम चलाऊंगा। तो मेरी जो कॉस्टली होगी, जो मेरा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसकी जो कॉस्ट होगी वो कॉस्टली हो जाएगा। उसके अंदर जितने रिसोर्सेज हम मैंने उसको ऐड किए होंगे, CPU, RAM, NIC card, disk, वो सारे के सारे कंप्लीट रिसोर्सेज रिसोर्सेज यूज़ नहीं हो रहे होंगे। काफ़ी मेरे पास रिसोर्सेज जो होंगे वो मेरे पास ज़ाया जाएंगे। फिर उसके बाद उसके ऊपर एक हर मशीन के ऊपर मुझे अगर मल्टीपल एप्लीकेशन चलानी है तो एक एप्लीकेशन हो सकता है दूसरी एप्लीकेशन के साथ कन्फ्लिक्ट करे। ये सारे के सारे मेरे पास एक सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम पर मशीन के ऊपर, पर सिंगल मशीन के ऊपर इश्यूज आते थे। तो अब Virtualisation में मेरे पास क्या कॉन्सेप्ट आ गया। Virtualisation में क्या होता है कि हमारे पास सिंपल एक ही हार्डवेयर होता है, उसी के अंदर सीपीयू, मेमोरी, निक और हार्ड डिस्क लगी होती है। इसके ऊपर क्या करते हैं कि कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लेते हैं हार्डवेयर के ऊपर, एस एक्स एटी सिक्स या थर्टी टू बिट कोई भी आर्किटेक्चर का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लिया। ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल के ऊपर कोई भी हाइपरवाइजर इंस्टॉल कर लिया, like virtual box, KVM, Virtual V M ware work station, जिस तरह मैं अपनी ये मेरे पास मैक ओ एस है, इसके ऊपर मैंने ये virtual machine V M ware fusion है, ये वी एम वेयर वालों की प्रोडक्ट है। इसी तरह विंडोज़ के अंदर है तो वी एम वेयर वर्क स्टेशन है, ये मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ये मैंने इंस्टॉल किया हुआ है सारा का मेरे पास। इसी तरह मैंने इसके अंदर एक दूसरी ऑपरेट दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया, विंडोज़ सेवन भी है। इसके अलावा मैं और इसके अंदर डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकता हूँ। ये मेरे पास सारा कॉन्सेप्ट विजुअलाइजेशन का है। तो ये मेरे पास सारा का सारा कॉन्सेप्ट विजुअलाइजेशन का है कि मेरे पास इस लेयर के ऊपर, दूसरी लेयर के ऊपर मेरे पास कोई ना कोई विजुअल, कोई ना कोई हाइपरवाइजर इंस्टॉल हो गया। फिर हर हाइपरवाइजर के अंदर जब मैं मैंने कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है तो क्या होगा, इस इस ऑपरेटिंग सिस्टम जो मैं इंस्टॉल करूँगा उस ऑपरेटिंग सिस्टम को बताऊँगा कि मुझे इस सीपीयू में से कितने कोर सीपीयू चाहिए। अगर फ़र्ज़ करो यहाँ पे फोर कोर सीपीयू तो मैं इसको बताऊँगा टू कोर सीपीयू यूज़ कर लो, या वन कोर सीपीयू यूज़ कर लो। इसको बता देता हूँ वन कोर सीपीयू यूज़ कर लो फोर कोर में से। अगर मेरे पर रैम यहाँ पर एट जी बी है तो मैं कहूँगा टू जी बी रैम यहाँ यूज़ कर लो। अब जो लैन कार्ड है, लैन कार्ड का किस तरह किस तरह इसका रिसोर्स यूटिलाइज होते हैं कि लैन कार्ड जो है ये मेरे पास फिजिकल लैन कार्ड है, यहाँ पर एक मेरे पास बनता है वर्चुअल स्विच बन जाता है। इस इस लैन कार्ड की का कनेक्शन यहाँ के एक पोर्ट के साथ होता है और एक लैन कार्ड का कनेक्शन इस एक इस पोर्ट के साथ होता है, फिजिकल लैन कार्ड के साथ। ये मेरे पास एक वर्चुअल स्विच बन गया। उसके बाद डिस्क रिसोर्सेज हैं, अगर यहाँ पे मेरे पास टू हंड्रेड जी बी है तो मैं इसको कहता हूँ यहाँ पे मेरे पास ट्वेंटी जी बी ये हार्ड डिस्क यूज़ कर ले। फिर ये मेरे पास एक वर्चुअल मशीन बन गई, उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है, लाइक विंडोज सेवन कर लेते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके अंदर भी डिफरेंट एप्लीकेशन है, फायरफॉक्स की है, मोजिला है, और डिफरेंट किस्म के एप्लीकेशन, स्काइप है, या और जो एप्लीकेशन आप रन करना चाहते हैं यहाँ पर कर सकते हैं। सेम यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे अगर मैंने कोई और दूसरी दूसरी कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है, जिस तरह यहाँ पर मैंने लिनक्स का इंस्टॉल करना है कोई ऑपरेटिंग सिस्टम, अगर मैंने कोई लिनक्स इंस्टॉल करना है तो सेम इसी तरह मैं यहाँ पर इसको एक और सीपीयू दूंगा, टू जी बी रैम दूंगा। फिर इसी तरह एक जो लैन कार्ड होगा इसका लैन कार्ड वर्चुअल स्विच के साथ कनेक्शन यही बनेगा। तो आर आर एक तो ये बना हुआ है हमारे पास फिजिकल के साथ। इसी तरह डिस्क मैं यहाँ से दो सौ जी बी में से इसको टेन जी बी दे दूँगा।
ये मेरे पास सारा कॉन्सेप्ट विजुअलाइजेशन का। विजुअलाइजेशन में क्या होता है, hardware independent of operating system and application, कि हमारे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो और आ, हमारे पास hardware independent of operating system and applications. Virtual machine can be provisioned to any system, कि हमारे पास ये कोई भी मैं इस सिस्टम के ऊपर किसी भी किस्म की कोई भी वर्चुअल मशीन स्पॉन कर सकता हूँ, प्रोविज कर सकता हूँ। Can manage operating system and application as a single unit by encapsulation them into virtual machine. के अब इसमें क्या कॉन्सेप्ट होगा कि ये मेरे पास अलग से ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा होगा, अलग से एक मशीन होगी, ये मेरे पास एक अलग से एक मशीन होगी, ठीक है। ये तो मेरे पास एक ये मशीन है और एक मेरे पास ये मशीन है। इन दोनों मशीनों की आगे जो रिसोर्सेज हैं आपस में कन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे, एक दूसरे के साथ शेयर नहीं करेंगे। इसके अंदर जो एप्लीकेशन चल रही हैं, सर्विसेज चल रही हैं, वो सारी की सारी दूसरी मशीन के साथ, दूसरे वीएम के साथ कन्फ्लिक्ट नहीं करेंगे। तो ये हमारे पास इंडिविजुअल हो जाएंगी। ये इसके ऊपर जितनी एप्लीकेशन वो यहाँ पे चल रही हैं और इसके ऊपर जितनी एप्लीकेशन वो ये सारी यहाँ पे चल रही हैं। एडवांटेजेस ऑफ विजुअलाइजेशन के क्या है, consistence of operating system on the same machine, protection इसमें हमारे पास मिल जाती है कि हमारे पास जो एप्लीकेशन के जो कन्फ्लिक्ट्स हैं वो नहीं आते। ऑपरेटिंग सिस्टम रिसर्चेज के डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने इंस्टॉल करने के बजाय इसके मैं डिफरेंट हार्डवेयर बाय करूं, परचेज़ करूं, तो मैं एक ही विजुअलाइजेशन के लिए हार्डवेयर अच्छा सा बाय कर लेता हूँ, उसके ऊपर मैं विजुअलाइजेशन टूल करके अपने डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर सकता हूँ। सॉफ्टवेयर टेस्टिंग और रन टाइम डिबगिंग, अगर मुझे कोई सॉफ्टवेयर टेस्ट के टेस्टिंग के लिए यूज़ करने हैं, एक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल करता हूँ, हो सकता है वो पहले किसी एप्लीकेशन के साथ कन्फ्लिक्ट करे, तो मुझे दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम पे करने के लिए कुछ डिफरेंट हार्डवेयर चाहिए था, तो मैं उसके लिए के लिए विजुअलाइजेशन यूज़ करूँगा। तो टेस्टिंग और डिबगिंग के लिए भी अपने सॉफ्टवेयर में उसके ऊपर इंस्टॉल कर सकता हूँ। ऑप्टिमाइजेशन और हार्डवेयर यूटिलाइजेशन, जो हमारे पास हार्डवेयर के जो रिसोर्सेज हैं like CPU, RAM, hard disk, LAN card, उसकी जो यूटिलाइजेशन है वो सारी सारी ऑप्टिमाइज ऑप्टिमाइज हो जाएंगी, जो माइग्रेशन हो जाएगी, वर्चुअल स्टोरेज हमारे पास में क्रिएट हो जाएगी। हमारे पास अगर 200 जी बी है तो उसमें से मैंने 20 जी बी, तीस जी बी हर एक मशीन को अलग अलग दे दी है, तो मेरे पास जो हार्डवेयर है, जो मेरे पास स्टोरेज है, वो सारी सारी वर्चुअल हो जाएगी। Backup and entire operating system, हर ऑपरेटिंग सिस्टम का अलग से मैं बैकअप यूज़ ले सकता हूँ, एंड मैनी मोर और डिफरेंट ऑप्शन इसकी एडवांटेजेस हैं सारे हमारे पास विजुअलाइजेशन के। नेक्स्ट आया था हाइपरवाइजर। हाइपरवाइजर हमारे पास क्या चीज़ है? हाँ, हाइपरवाइजर और virtual machine monitor is a piece of computer software, firmware और hardware that create and run virtual machines. कि हमारे पास हार्डवेयर जो हाइपरवाइजर है वो एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का एक पीस है, फर्मवेयर का और हार्डवेयर का, जो हमारे पास वर्चुअल मशीन्स को क्रिएट और रन करने में हेल्प करता है।
उसके बाद हमारे पास computer on which hypervisor is running one or more virtual machines is defined as host machines. कि जिस कंप्यूटर के ऊपर क्या मेरे पास हाइपरवाइजर चल रहा है, अगर मेरे पास, मैं आपको एग्जांपल इस तरह देता हूँ, ये मेरे पास मैक ओ एस है, इस मैक ओ एस जो होगा ये मेरे पास होस्टेड मशीन होगी और मैक ओ एस के अंदर जितने मेरे पास वर्चुअल मशीन्स चल रही होंगी किसी हाइपरवाइजर के ऊपर, वो सारी की सारी मेरे पास गेस्ट मशीन होंगी। Each virtual machine is called a guest machine. ठीक हो गया। जिस तरह हमने पीछे एग्जांपल देखी थी ये डायग्राम, ये मेरे पास जो होगा, ये जो मेरे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है ये वाला, ये मेरे पास होस्ट होगा। मेन जो ऑपरेटिंग सिस्टम, जिस तरह मेरे पास मैक है तो मैक मेरे पास जो होगा वो इस टाइम होस्ट होगा, और जो, जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है ये दोनों, ये मेरे पास क्या हो जाएंगे, गेस्ट हो जाएंगे। ठीक हो गया। टाइप ऑफ हाइपरवाइजर, हमारे पास कितनी किस्म की टाइप्स होती हैं हाइपरवाइजर की। एक हमारे पास दो किस्म की हाइपरवाइजर होते हैं, एक बेयर मेटल हाइपरवाइजर होता है और एक होस्टेड हाइपरवाइजर होता है। बेयर मेटल हाइपरवाइजर क्या होता है कि हमारे पास बेयर मेटल जो हाइपरवाइजर होता है वो क्या होता है, हमारे पास hypervisor is install directly on the bare metal hardware, कि हमारे पास जो हाइपरवाइजर की जो टाइप है बेयर मेटल, वो डायरेक्ट हार्डवेयर के ऊपर हमारे पास हाइपरवाइजर इंस्टॉल हो जाता है। It does not required an additional OS, उसके लिए किसी किस्म के ओएस की ज़रूरत नहीं है। It is the OS even it is a light और मिनिमल ओएस। अगर हमारे पास जो ओएस है उसका, जिस तरह हाइपरवाइजर के बेयर मेटल हाइपरवाइजर के लिए भी कुछ ओएस बनाए गए हैं, बिल्कुल मिनिमल ओएस के लेवल, जिसमें हमारे पास कह लो कि पाँच सौ बारह एम एम बी रैम के ऊपर भी वो ओएस प्रॉपर रनिंग में काम करता है, दो सौ छप्पन एम बी रैम के ऊपर भी वो इजीली रन करता है। जिसमें सबसे बड़ा एग्जांपल हमारे पास आई थी लिनक्स की। लिनक्स की अगर मिनिमल इंस्टॉलेशन की जाए रेड हैट की, अगर रेड हैट की मैं मिनिमल इंस्टॉलेशन करता हूँ तो वो मेरे पास इजीली दो सौ छप्पन पाँच सौ बारह एम बी रैम के ऊपर रन कर जाएगा, रन करेगा, उसमें कोई इशू नहीं आएगा, स्लो नहीं होगा ऑपरेटिंग सिस्टम, वो सिर्फ मिनिमल ओएस होगा, उसमें मैं अपनी कुछ एक दो सर्विसेज चला सकता हूँ। उसमें दूसरी इसकी एग्जांपल आई थी है बेयर मेटल हाइपरवाइजर के अंदर मेरे पास दूसरे आए थे, नाम सुना होगा E S E X E X S I. ये मेरे मेरे पास एक हाइपरवाइजर है, बेयर मेटल हाइपरवाइजर है, जो वी एम वेयर वालों के अपना प्रोडक्ट है, अपना ओ एस है। इसका भी एक मिनिमम लाइटली किस्म का ओ एस है जो कुछ पाँच सौ बारह दो सौ छप्पन एम बी रैम यूज़ करता है और रन, रन इजीली हो जाता है। तो इसमें सबसे रेड हैट के अंदर सबसे बड़ी एग्जांपल जो है वो KVM की है और जेन की है। इसका एडवांटेज क्या है? System is thin, the hypervisor है direct access to hardware, highly density hardware, कि जो हाइपरवाइजर है वो डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर रहा होता है हार्डवेयर के साथ, उसमें कोई भी बीच में ओएस लेयर नहीं आती। डिसएडवांटेज क्या है? Really large VMs are not supported, hardware should support virtualization technology, costlier और रियल बैड कंसोल इंटरफेस। इसमें क्या होता है, इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है कि हमारे पास जो हार्डवेयर होगा उसके अंदर Virtualisation टेक्नोलॉजी की जो वीटी की ऑप्शन है वो हमारे पास सपोर्ट होनी चाहिए बायोस के अंदर, हार्डवेयर बायोस के अंदर उसकी सपोर्ट होनी चाहिए। तो हमारे पास जिन जिन हार्डवेयर के अंदर ये Virtualisation टेक्नोलॉजी की सपोर्ट है वो हमारे पास कॉस्टली पड़ते हैं। और जो हमारे पास उनका कंसोल होता है जिसको एक्सेस करना, वो कंसोल का जो इंटरफेस होता है वो इजी, वो बहुत सा बहुत गंदा सा इंटरफेस होता है, उसमें कोई एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं होती हमारे पास, बिल्कुल माइनर सी चीज़ें होती हैं हमारे पास। लाइक आईपी दे दिया किसी, लाइक आईपी हमने बेयर मेटल ओएस का जो बेयर मेटल पे जो हमने ओएस किया, हाइपरवाइज़र किया, उसका उसको एक आईपी दे दिया ताकि हम उसको रिमोटली एक्सेस कर सकें किसी वेब इंटरफेस के ऊपर या किसी और मशीन से उसको एक्सेस कर सकें, तो वो उसका इंटरफेस बिल्कुल लाइटली सा होता है, बैड सा इंटरफेस होता है। जिस तरह अगर मैं KVM की एग्जांपल देता हूँ तो KVM का मिनिमल ओएस की अगर KVM को बेयर मेटल हार्डवेयर के ऊपर इंस्टॉल किया जाए तो उसका कोई भी कंसोल नहीं होगा, उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो होगी, जो भी हमने उसके KVM के अंदर जो मशीन्स बनानी होगी वो सारी की सारी कमांड लाइन बनेगी। तो दूसरा होस्टेड हाइपरवाइजर है, is more of of an application installed on operating system, not direct on the bare metal. Hosted hypervisor के अंदर क्या होता है कि हमारे पास कोई ना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है, like Windows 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 like कोई ऑपरेटिंग विंडोज़ का है, कोई ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो टेन होगी, विंडोज सेवन होगी। अगर लिनक्स में बात करें जिस तरह रेड हैट है, यूबंटू है, ये सारे सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। इस इन ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर कोई भी है कोई भी हाइपरवाइजर हम इंस्टॉल कर सकते हैं, लाइक वर्चुअल बॉक्स है, वी एम वेयर वर्क स्टेशन है, इसके अलावा हाइपर वी है विंडोज़ वालों के लिए, विंडोज़ का हाइपर वी आ जाता है। इसके बाद इसका एडवांटेज क्या है, run on a greater array of hardware because the underlying host operating system is controlling hardware access, easy user interface can be secured on the desktop. इसका क्या है कि हमारे पास इसके ऊपर हम ग्रेटर अरे ऑफ हार्डवेयर के हमारे पास में हार्डवेयर के रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा होते हैं अंडरलाइंग, क्योंकि इसके अंदर अंडरलाइंग जो हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा था वो सारा का सारा हार्डवेयर को एक्सेस कर रहा होता है, कंट्रोल कर रहा होता है। इसका user interface easily user interface होता है, उसमें डाटा सिक्योर होता है। जिस तरह मैं आपको अगर मैं यहाँ पे वी एम वेयर वर्क स्टेशन दिखाऊँ तो ये मेरे पास इजीली इसका यूजेबल हार्डवेयर है, यूजेबल इंटरफेस है। यहाँ पे मैं फाइल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे न्यू न्यू में आता हूँ तो मुझसे पूछता है क्या करना है। मैं कहता हूँ create a custom virtual machine, virtual machine मेरे लिए क्रिएट कर दो। आगे पूछता है किस टाइप की वर्चुअल मशीन करनी है, कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए यूज़ करनी है, विंडो सेवन है, विस्टा है, एक्सपी है, विंडो सर्वर है। अगर मैं यहाँ पे एप्पल के लिए आता हूँ तो एप्पल ओएस के लिए आ गई, यानी मैक के लिए। उसके अलावा लिनक्स है, लिनक्स के लिए वो मेरे पास पूछता है कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम करना है, सेंटोस है, डेबियन है, ओरेकल है, ओपन सूजी है, रेड हैट है, ठीक है। इसके अलावा सोलारिस है कि सोलारिस का कौन सा वर्जन करना है, V M E S X है, ई एक्स एक्स सिक्स करना है, फाइव करना है। सारा का सारा मेरे पास ईजिली इंटरफेस है कि मैं इजीली क्लिक बाय क्लिक करता जाऊंगा तो मेरे पास वो मशीन क्रिएट हो जाएगी, ऑपरेट वो मेरे पास वर्चुअल मशीन क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। इसका डिसएडवांटेज क्या है, decrease security, loss of centralize management, lower lower V M density, can not support as many V M are the first type. कि इसमें सिक्योरिटी के काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आ जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो सेंट्रलाइज जो मैनेजमेंट होती है वो हमारे पास नहीं होती। लोअर वीएम डेंसिटी होती है, जो वीएम की डेंसिटी है, जो उसकी परफॉर्मेंस है वो लोअर, वो कम होती है। उसके अलावा इसमें जिस तरह हम टाइप वन में जो बेयर मेटल हाइपरवाइज़र है उसके अंदर जो वीएम्स की सपोर्ट होती है जितनी उस उतनी यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि सारा सारा तुम्हारा ऑपरेटिंग सिस्टम्स के ऊपर। जिस तरह ये एग्जांपल है कि हमारे पास टाइप वन में जो थे हमने पढ़ी थी कि बेयर मेटल हाइपरवाइज़र है, उसमें हमारे पास डायरेक्ट हार्डवेयर होता है। इस हार्डवेयर के ऊपर डायरेक्ट कोई ना कोई हाइपरवाइज़र इंस्टॉल किया जाता है, लाइक KVM है, लाइक ई एक्स एक्स आई। फिर इसके ऊपर डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किए जाते हैं, विंडोज़ के सेवन का, विंडो एट का, या लिनक्स का आ गया, ठीक है। अब होस्टेड हाइपरवाइज़र के अंदर क्या होता है, हमारे पास डायरेक्ट हार्डवेयर होता है। इस हार्डवेयर के ऊपर कोई ना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है। हार्डवेयर आ गया, हार्डवेयर के ऊपर कोई ना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होगा, लाइक विंडो सेवन। इस विंडो सेवन के ऊपर फिर कोई ना कोई हम हाइपरवाइज़र इंस्टॉल करेंगे, हाइपरवाइजर लाइक विजुअल मशीन हो गया, वी एम वेयर वर्क स्टेशन हो गया, इसके ऊपर हम डिफरेंट ओ एस इंस्टॉल करेंगे, लिनक्स का, विंडो एट का, विंडो सेवन का, मैक का, जो भी हम इंस्टॉल करना चाहते हैं इंस्टॉल कर सकते हैं। ये हमारे पास दो टाइप्स थी, बेयर मेटल की और होस्टेड की। अब हमारे पास आया था KVM का आर्किटेक्चर। KVM जो हाइपरवाइजर है वो किस तरह काम करता है। KVM रेड हैट वालों का, रेड हैट वालों का अपना प्रोडक्ट, अपनी अपना प्रोडक्ट रेड हैट वालों का अपना KVM का आर्किटेक्चर में हमारे पास किस तरह काम करता था। KVM के अंदर हमारे पास सबसे पहले वही हमारे पास हार्डवेयर आ गया। हार्डवेयर के अंदर ये निक लगा हुआ है, इसी तरह सीपीयू है, हार्ड डिस्क है, और डिफरेंट हमारे पास डिफरेंट रिसोर्सेज लगे हैं, लाइक रैम है हमारे पास, ठीक है, निक है हमारे पास। अब निक के अंदर क्या होता है हमारे पास कि हमारे पास यहाँ पर हार्डवेयर के ऊपर हमने कोई कोई ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लिया। लाइक यहाँ पे हमारे हमने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया रेड हैट, ठीक है, रेड हैट इंस्टॉल किया। तो रेड हैट इंस्टॉल करने के बाद मैं इसके ऊपर KVM इंस्टॉल करता हूँ। तो क्या होगा, KVM के जब रेड हैट इंस्टॉल किया तो ये कर, जो लिनक्स कर्नल होगा वो क्या होगा, लिनक्स कर्नल अपने पास KVM से रिलेटेड जितने भी उसके ड्राइवर होंगे, डिवाइस ड्राइवर्स, वो सारे के सारे इंस्टॉल कर लेगा अपने पास। ये physical device drivers, physical device driver किससे काम कम्युनिकेशन करेंगे, अपने निक के साथ। फिर फिजिकल डिवाइस ड्राइवर किससे काम करेंगे, स्विच ब्रिज के साथ। यहाँ पर जो वर्चुअल स्विच बन जाता है उसके साथ। फिर इसके अंदर डिफरेंट इसके टैप्स हैं, टैप ज़ीरो, टैप वन, ये सारे के सारे कम्युनिकेशन करते हैं KVM के साथ, ठीक है, KVM के साथ। KVM के अंदर फिर डिफरेंट हमारे पास हाइपरवाइजर आते हैं KVM पे ऊपर। फिर हम डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं जिसको हम कहते हैं गेस्ट ओएस, ठीक है। गेस्ट ओएस में एक वीएम, एक वीएम वन ये आ गया, वीएम टू आ गया। जब गेस्ट ओएस है वो कम्युनिकेशन कर रहा होता है कीमू आईओ आईओ के साथ। कीमू आईओ के हमारे पास ये क्या है, ये हमारे पास कीमू आईओ हमारे पास KVM के लिए इनपुट आउटपुट का एक पैकेज है, एक कम्युनिकेशन का ज़रिया जो हमारे पास जो यूज़र स्पेस के अंदर होता है, जो हमारे पास सारी कम्युनिकेशन गेस्ट मशीन की कम्युनिकेशन हमारे पास टैब ज़ीरो के साथ करवा रहा होता है, यानी निक इंटरफेस के साथ करवा, जो वर्चुअल निक इंटरफेस के साथ करवा रहा होता है। फिर निक वर्चुअल इंटरफेस हमारे पास KVM के साथ इंफॉर्मेशन वो कम्युनिकेशन करवाता है। फिर KVM से दोबारा रिक्वेस्ट जाती है वर्चुअल ब्रिज की तरफ। वर्चुअल ब्रिज हमारे पास कम्युनिकेशन करता है फिजिकल डिवाइस ड्राइवर के साथ, जो हमारे पास इसके KVM के लगे होते हैं ड्राइवर्स, उनके साथ वो फिर आगे ड्राइवर्स हमारे साथ कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं निक के साथ। ये सारा का सारा हमारे पास KVM का आर्किटेक्चर है।
ये हमारे पास बाकी जो है, इसके अलावा जो कर्नल लिनक्स कर्नल के अंदर जो बाकी रिसोर्सेज होते हैं, नॉर्मल यूज़र प्रोसेस वगैरह, वो सारे के सारे यहाँ पर रन हो रहे होते हैं। इसके कुछ प्रोन्स हैं, फिर कुछ कॉन्स हैं। प्रोन्स देख लेते हैं। इट इज़ अ फ्री, ये ओपन सोर्स है, ये फ्री है, it's a parts of Linux, Linux का ये पार्ट है। किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के, लिनक्स का कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप कर लो, रेड हैट है, यूबंटू है, फिडोरा है, सूजी है, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसके ऊपर हमारे पास ये K V M free, K V M free है तो हम KVM यूज़ कर सकते हैं। It is a part of Linux, powerful C P U virtualization of Intel and A M D platforms. इसका जो Virtualisation है, इसकी जो सी पी यू Virtualisation है KVM की, वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इंटेल है, इंटेल और ए डी एम प्लेटफॉर्म के ऊपर। बाकी जो हमारे पास जितने हाइपरवाइजर है, वर्चुअल बॉक्स है, V M where work station है, ये उनसे उनसे कई ज़्यादा पावरफुल इसकी Virtualisation है। इसका हार्डवेयर Virtualisation है, कर्नल Virtualisation है, मेमोरी मैनेजमेंट है और आईओ कंपैटिबिलिटी है कि हमारे पास इसका हार्डवेयर Virtualisation भी हो जाता है। हमारे पास इसके अंदर, हम हमारे पास KVM के अंदर हार्डवेयर Virtualisation भी इसकी बन जाती है, फिर कर्नल, कर्नल लिनक्स कर्नल भी है, मेमोरी मैनेजमेंट और आईओ कंपैटिबिलिटी की। रियल टाइम स्केड्यूलिंग होती है इसके अंदर हमारे पास। पावरफुल इसकी जी आई है, इसकी जो जी आई है उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इसकी अच्छी गुई है, उसके अंदर काफ़ी फीचर्स हैं। मॉनिटरिंग के लिए भी काफ़ी उन्होंने कुछ छोटी छोटी ग्राफ दिए हैं, छोटे छोटे ग्राफ दिए हैं मॉनिटरिंग के लिए, लाइक रैम मॉनिटरिंग के लिए, सीपीयू मॉनिटरिंग के लिए, आईओ मॉनिटरिंग के लिए और मैम और उसके अलावा कर्नल के की मॉनिटरिंग के लिए इसने इन्होंने छोटे छोटे ग्राफ दिए हुए हैं। उसके बाद powerful command line scripting tool for better product productivity. इसकी जो कमांड लाइन है वो भी अच्छी खासी पावरफुल कमांड लाइन है। स्क्रिप्टिंग उसकी बैक एंड पर उसकी सारी की सारी स्क्रिप्टिंग यूज़ हुई है। फिर इसके सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, कर्नल कंपेटेबिलिटी इसकी अच्छी है और उसका जो मेमोरी मैनेजमेंट है वो भी बहुत अच्छा है इसमें KVM से। इसलिए मैं खुद प्रेफर करता हूँ, अगर तो मैं लिनक्स की कोई भी मशीन यूज़ कर रहा हूँ, लाइक यूबंटू यूज़ कर रहा हूँ या फिडोरा यूज़ कर रहा हूँ, रेड हैट यूज़ कर रहा हूँ, सेंटोस यूज़ कर रहा हूँ, तो उसके ऊपर अगर मुझे कोई Virtualisation करनी है तो मैं सबसे बेस्ट तरीका तो यही यूज़ करता हूँ कि मैं उसके ऊपर KVM यूज़ करूँ, क्योंकि KVM बहुत लाइट वेट है, इसकी पावरफुल सीपीयू सीपीयू Virtualisation है, मेमोरी मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, इसकी कर्नल कंपेटेबिलिटी बहुत अच्छी है, इसमें सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, पावरफुल जीयूआई है कि मैं इसकी जीयूआई रिमोटली बैठ के भी एक्सेस कर सकता हूँ किसी दूसरी मशीन के ऊपर भी। इसकी बजाय बाकी जो है करना जो वर्चुअल वर्चुअल बॉक्स है, V M where work station है, वो एक हैवी भी है, उनकी सी पी यू Virtualisation अच्छी नहीं है एज़ कंपेयर टू KVM। फिर उनको हम रिमोटली एक्सेस भी नहीं कर सकते। KVM को मैं रिमोटली एक्सेस एक्सेस भी कर सकता हूँ।
इसके कुछ क्रॉन्स कॉन्स हैं वो देख लेते हैं। कॉन्स क्या है, अ बिट डेटेड है, very slow when CPU does not support virtualization and, and when it works in QEMU mode. Slow इसका सी स्लो ये इसलिए क्योंकि कुछ हार्डवेयर ऐसे होते हैं जो हमारे पास विजुअलाइजेशन सपोर्ट नहीं करते। जिस तरह अभी मैं आप, अ, करेंगे हम वी एम वेयर के अंदर मैं KVM जब इंस्टॉल करूँगा तो उसके अंदर हम देखेंगे कि जिसकी जो विजुअलाइजेशन है KVM की वो सपोर्ट नहीं कर रही होगी, क्योंकि जो मेरे पास सीपीयू है वो वी सी पी यू है, यानी वर्चुअल सीपीयू है। ये मेरे पास जो है ये सारा मेरे पास वर्चुअल सीपीयू है। तो इस वर्चुअल सीपीयू के अंदर विजुअलाइजेशन यानी KVM की सपोर्ट नहीं होती, विजुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी की सपोर्ट नहीं होती, तो मेरा जो काम होगा वो सारा का सारा किस मोड में हो रहा होगा, वो मेरे पास सारा कीमू मोड के अंदर हो रहा होगा। हैवी इनपुट आउटपुट ओवरहेड हो जाता है इसके अंदर काफ़ी, lack of, lack of flexibility in device assignments. इसके अलावा issues in memory and power management, जो इसके इश्यूज होते हैं वो मेमोरी के में इसमें काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आ जाते हैं कि इसकी मेमोरी यूटिलाइजेशन, जो इसकी मेमोरी है उसको किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करना है, वो सारे के सारे इसमें इश्यूज आ जाते हैं। सिस्टम रिक्वायरमेंट्स क्या आ जाती हैं KVM के। KVM के अंदर हमारे पास जो इसकी सिस्टम की विजुअलाइजेशन है KVM की, तो virtualization is, is available with the KVM hypervisor for Red Hat Enterprise Linux 7 और Intel 64 bit and AMD 64 architecture। कि जितने हमारे पास की जो KVM हाइपरवाइजर है वो रेड हैट 7 के अंदर सिर्फ इंटेल बेस्ड 64 आर्किटेक्चर है और AMD का भी 64 आर्किटेक्चर है। This chapter list system requirement for running virtual machine के वर्चुअल मशीन को रन करने के लिए हमारे पास क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। मिनिमम होस्ट सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, सिक्स जी बी फ्री डिस्क होनी चाहिए KVM के लिए और टू जी बी रैम होनी चाहिए KVM के लिए। KVM को रन होने के लिए टू जी बी रैम चाहिए। फिर इसके अलावा इसके अंदर जितने ऑपरेटिंग सिस्टम रन होंगे उन, उनको अलग से रैम रिक्वायर्ड होगी। जो, जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे उस ऑपरेटिंग सिस्टम को कितनी मैं रैम दे रहा हूँ, कितनी मैं हार्ड डिस्क दे रहा हूँ, कितना मैं सी पी यू दे रहा हूँ, वो अलग से यूटिलाइज होगा। तो इसके लिए मिनिमम ये है। रिकमेंडेड किया है हमारे पास सिस्टम रिक्वायरमेंट 1 कोर और thread for each C P, virtualize CPU and 1 for the host. अगर मेरे पास दो सीपीयू हैं तो उसमें क्या होगा कि एक सीपीयू, अगर मेरे पास दो कोर हैं सीपीयू के तो उसमें क्या होगा, एक कोर जो होगा वो मेरे पास विजुअलाइजेशन के लिए यूज़ होगा और एक कोर जो होगा वो मेरे पास होस्ट मशीन के लिए यूज़ होगा। Two, two G B of RAM plus additional RAM for virtual machines. Two G B तो होगी के KVM के लिए, उसके अलावा जो एडिशनल रैम्स होंगी, यानी अगर मेरे पास जो एडिशनल रैम है वो विजुअलाइजेशन के लिए होगी। अगर फ़र्ज़ करो मेरे पास एट जी बी रैम है तो इसमें से टू जी बी तो मेरे पास KVM यूज़ कर लेगा, बाकी जो सिक्स रह जाएगी वो मेरे पास वर्चुअल मशीन्स के लिए होंगी। तो मैं उस सिक्स जी बी रैम को मैं किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ कि मेरे पास दो वर्चुअल मशीन्स बन जाएँ, तीन वर्चुअल मशीन बन जाएँ, तो उस लिहाज से मैं इसमें वो मेरे पास अलग से एडिशनल रैम होगी। Six G B space for the host machine, for the host plus the required disk space for the virtual machines. Same इसी तरह के सिक्स जो जी बी जो रैम है, जो हार्ड डिस्क है वो मेरे पास KVM के लिए होगी। इसके अलावा और एडिशनल जो जो मैं ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करता हूँ उसको लोग उसको कितनी हार्ड डिस्क देनी है वो एडिशनल उसकी स्टोरेज कंसिडर्ड होगी। Most guest operating system required at least six G B of the disk, यानी अगर मैं विंडोज़ सेवन इंस्टॉल करता हूँ तो विंडोज़ सेवन के लिए मेरे पास मैक्सिमम जो डिस्क होगी का साइज़ जो होगा वो six G B, minimum six G B होना चाहिए। इसी तरह मैं अगर रेड हैट इंस्टॉल करता हूँ तो उसके लिए भी मुझे मिनिमम सिक्स जी बी देना पड़ेगा। जो विंडो इंस्टॉल करता हूँ उसके लिए भी मुझे मिनिमम सिक्स जी बी से ग्रेटर भी दे सकता हूँ। सिक्स जी बी से कम दूंगा तो मेरे पास कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल नहीं होगा। Additional storage space for each guest depend on their workload, कि इसके अलावा और जितनी भी मैं इसको डिस्क स्पेस देना चाहता हूँ वो मैं अपने काम के लिहाज से दूंगा कि मेरे पास जो मैं ऑपरेटिंग सिस्टम बना रहा हूँ, जो मैं वर्चुअल मशीन बना रहा हूँ, जो गेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम बना रहा हूँ, उस पर मैं वो किस काम के लिए बना रहा हूँ, उसके ऊपर मैंने क्या एप्लीकेशन चलानी है, वो एप्लीकेशन कितनी रैम यूज़ करेगी, कितना सी पी यू यूज़ करेगी, कितनी हार्ड डिस्क यूज़ करेगी, उस लिहाज से मैं उस वी एम को उतने रिसोर्सेज दे दूंगा। फ़र्ज़ करो अगर मैं ओरेकल इंस्टॉल करता हूँ या माई सीक्वल इंस्टॉल करता हूँ तो उसके लिए मुझे जो हार्ड डिस्क रिक्वायर्ड है वो तकरीबन जो मैं इसको हार्ड डिस्क जो अच्छी खासी डेटाबेस है तो मेरे पास मैं कर देता हूँ one twenty G B hard disk आ गई। इसके अलावा eight G B minimum eight G B required है for S Q L and Oracle database, तो मैं इसके लिए सिक्सटीन जी बी मैं देता हूँ कि मेरे पास सिक्सटीन जी बी मेरे पास मैंने देनी है इसको रैम, तो एट कोर मैंने देना है सी पी यू। इस तरह मैं अपनी ये इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ कि मेरे पास ये सारी चीज़ें हैं, ये मेरे पर रिकमेंडेड है, तो मैं इस तरह दे सकता हूँ। हार्ड डिस्क जो मैंने मैंने वन ट्वेंटी दी है, ये मैं वन ट्वेंटी से ज़्यादा भी दे सकता हूँ कि मेरे पास भी जो यूजेज है वो वन ट्वेंटी के हिसाब से ही है, तो मैं इसको वन ट्वेंटी दे सकता हूँ। KVM requirement, the KVM hypervisor required, कि KVM हाइपरवाइजर को क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। The Intel process with the Intel VTX and Intel 64 virtualization extension for x86 based. अब इसमें क्या है कि हमारे पास जो इंटेल प्रोसेस होगा, इंटेल का जो प्रोसेसर होगा, उसके उसकी बायोस के अंदर, हार्डवेयर के बायोस के अंदर के इंटेल वी टी एक्स यानी वी टी की ऑप्शन हमारे पास इनेबल होनी चाहिए बायोस पे विजुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी की। इसी तरह अगर ए एम डी का प्रोसेसर है तो उसके अंदर ए एम डी वी की ऑप्शन इनेबल होनी चाहिए हार्डवेयर लेवल के ऊपर। Virtualization extension Intel V X V T X और A M D V are required for full virtualization. कि अगर हम मुझे कोई फुल Virtualisation करनी है तो उसके लिए मुझे रिक्वायर्ड होगी enter the following command to determine whether your system had the hardware virtualization station and that they are enable. और अगर अनेबल है तो मैं चेक करना चाहता हूँ कि अपनी मशीन के ऊपर कि इस मशीन के ऊपर मेरे पास हार्डवेयर Virtualisation अनेबल है कि नहीं है। तो मैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम्स के ऊपर, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर कमांड चलाऊंगा। अगर मेरे पास इंटेल बेस ऑपरेटिंग सिस्टम है, अगर इंटेल का प्रोसेसर लगा हुआ तो मेरे पास वी एम एक्स की ऑप्शन आनी चाहिए। कहाँ पर? प्रोक और सी पी यू इन्फो में। सी पी यू इन्फो के इन्फो के अंदर मेरे पास वी एम एक्स की ऑप्शन आनी चाहिए। अगर तो मेरे पास वी एम एक्स की ऑप्शन आ रही हो, आ रही हो, जिस तरह ये आउटपुट में यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ वी एम एक्स की ऑप्शन आ रही है, तो इसका मतलब यह है कि मेरे पास जो हार्डवेयर है इंटेल का उसमें वी टी की ऑप्शन अनेबल है। अगर हम चेक करते हैं तो इधर हम अपने मशीन के ऊपर चेक कर लेते हैं। ग्रैब कमांड क्या थी, अच्छा, minus E X V M pipe sign V M X slash C P U slash proc, proc के अंदर सी पी यू इन्फो। तो ये देखिए मेरे पास वी एम एक्स की ऑप्शन आ रही है। इसका मतलब यह है कि मेरे पास इस हार्डवेयर के ऊपर मेरे पास वी टी की ऑप्शन अनेबल है, वी टी एक्स की ऑप्शन अनेबल है। इधर मेरे पास एक्स वी एम इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि एक्स वी एम अगर मेरे पास ए एम डी का प्रोसेसर होगा तो उसके लिए एक्स वी एम होगा, जिस तरह मैं अब यहाँ पे दिखा देता हूँ। दूसरा, अगर मेरे पास ए एम डी प्रोसेसर है तो मेरे पास ए एम डी प्रोसेसर के लिए मेरे पास जो ऑप्शन होनी चाहिए अनेबल, वो मेरे पास होनी चाहिए एक्स वी एम की। ये मेरे पास एक्स वी एम आ रहा है। अगर मैं ए एम डी प्रोसेसर होगा तो एक्स वी एम, अगर इंटेल प्रोसेसर, प्रोसेसर होगा तो वी एम एक्स। उसके बाद इंश्योर करना है, चेक करना है कि जब KVM आपने इंस्टॉल किया, उसके जो पैकेजेस इंस्टॉल किए तो चेक करो कि ये KVM का पैकेज मॉड्यूल जो है KVM का वो लोड है कि नहीं है, ये भी हम चेक कर लेते हैं। L S mod grep K V M, तो ये मेरे पास KVM का मॉड्यूल भी इंस्टॉल है।
ठीक है, हो गया। If config करके अगर मैं दिखाता हूँ तो ये मेरे पास वी बी आर ज़ीरो, ये मेरे पास जो इंटरफेस आ रहा है वी बी आर ज़ीरो, ये मेरे पास वो इंटरफेस है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये वी बी आर ज़ीरो, ये मेरे पास ये वाला इंटरफेस है वी बी आर ज़ीरो, ये ये मेरे पास वी बी आर ज़ीरो जो है, ये मेरे पास ये वाला इंटरफेस है जिसके थ्रू मेरे पास सारी KVM की जितनी मशीन है वो सारी की सारी मेरे पास वर्क कर रही होंगी। तो ये मेरे पास चीज़ें इसलिए आ रही हैं V B R zero, V R zero, क्योंकि मैंने सारा जो ये मशीन है सारी की सारी मैंने ग्राफिकल इंटरफेस की हुई है इंस्टॉल। ग्राफिकल इंटरफेस में कुछ पैकेजेस KVM से रिलेटेड भी इंस्टॉल हो जाए, लेकिन प्योर KVM इंस्टॉल नहीं होता। जिस तरह अगर मैं यहाँ पर एप्लीकेशन में आके दिखाता हूँ आपको सिस्टम यूटिलिटीज़ में, देखिए यहाँ पर मेरे पास कहीं भी सिस्टम KVM से रिलेटेड कोई भी चीज़ नहीं आ रही, क्योंकि वो उसने सिर्फ कुछ पैकेजेस KVM के जो उसने इंस्टॉल किए हुए हैं वो किए हुए हैं। लाइक मैं आपको दिखा देता हूँ, R P M minus Q A grep K V M, सिर्फ उसने KVM कॉमन और KVM का जो ड्राइवर जो ड्राइवर्स हैं ये सिर्फ लिबविर्ट के जो ड्राइवर्स हैं ये उसने इंस्टॉल किए हुए हैं। सिंपल ये दो तीन पैकेजेस हैं, इनके थ्रू अगर आप मिनिमम इंस्टॉलेशन करते हैं तो मिनिमम इंस्टॉलेशन के अंदर के हमारे पास ये तीन पैकेजेस भी इंस्टॉल नहीं होंगे, तो ये तीन पैकेजेस भी हमें खुद इंस्टॉल करने पड़ते हैं। तो उसके बाद आते हैं दोबारा नीचे सिस्टम रिक्वायरमेंट, KVM रिक्वायरमेंट पे हमने ये भी चेक कर लिया। उसके बाद इंस्टॉलेशन ऑफ KVM, KVM की इंस्टॉलेशन हमने किस तरह करनी है, तो QEMU dash K V M, QEMU dash K V M dash common और वन पॉइंट फाइव, इस सिंपल एक पैकेज इंस्टॉल इंस्टॉल हुआ हुआ है के QEMU dash K V M one point five जो ये यहाँ पे कह रहा है। लेकिन हम देखते हैं कि इंस्टॉलेशन ऑफ KVM किस तरह करते हैं। तो use virtualization of Red Hat Enterprise Linux as minimum you need to install the following packages. कि हमें इंस्टॉलेशन के लिए जो मिनिमम पैकेजेस चाहिए होते हैं वो कौन कौन से हैं। कीमू डैश KVM है, कीमू डैश I am जी है और लिबविर्ट का पैकेज है। अब ये पैकेजेस किस किस के लिए यूज़ किए जाते हैं वो देख लेते हैं। कीमू KVM क्या काम करता है, किस किसका मकसद क्या है पैकेज का। This package provides the user level KVM emulator and facilities communication faculty communication between host and guest, guest machine operating system.
इसका काम क्या होगा कि जो हमारे पास होस्ट मशीन और जो वर्चुअल मशीन है उनका आपस में कम्युनिकेशन के लिए हमारे पास के QEMU dash K V M package install होता है। QEMU dash I M G package क्या होता है? The package this package provides disk management of guest machine virtual machine. जो हमारे पास वर्चुअल मशीन होंगी उनकी जो डिस्क मैनेजमेंट हो रही होगी वो सारी कौन हैंडल कर रहा होगा? QEMU dash I I M G. Libvirt libvirt क्या पैकेज क्या करता है? Package provide the server and the host side libraries for interacting with hypervisor and host machine host systems. कि हमारे पास जो हाइपरवाइजर होगा उसकी लाइब्रेरीज और जो होस्ट सिस्टम की जो लाइब्रेरीज होंगी वो आपस में इंटरेक्ट होंगी। And the libvirt daemon that handles the library calls, manage virtual machines and control the hypervisor. इसके अलावा ये इसका सारा काम था लिबविर्ट का। लिबविर्ट का अपना एक डेमन होता है जिसका नाम लिबविर्ट डी है, यानी डेमन का मतलब क्या लो, सर्विस कह लो। जो, जो लिबविर्ट डी की एक सर्विस है वो क्या काम कर रही होती है? Handles the library calls, manage virtual machine, जितनी वर्चुअल मशीन होंगी उनको मैनेज कर रही होगी, कंट्रोल द हाइपरवाइजर और हाइपरवाइजर को कंट्रोल कर रही होगी। Yum install QEMU K V M dash lib QEMU dash K V M और लिबविर्ट दो ये पैकेजेस हैं जो हमारे पास मिनिमम चाहिए KVM के लिए। उसके अलावा कुछ एडिशनल पैकेजेस भी हैं हमारे पास KVM के लिए उसको इंस्टॉल करने के लिए। Several additional, additional KVM virtualization management packages are also available and are recommended when you are using virtualization. अगर हम virtualization use कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि ये सारे पैकेजेस भी साथ इंस्टॉल होने चाहिए। Virt dash install, libvirt dash python, virt, virt dash manager और लिबविर्ट डैश क्लाइंट। अब ये पैकेजेस क्या क्या काम करते हैं वो देख लेते हैं। लिबविर्ट डैश इंस्टॉल नहीं, virt dash install, sorry, virt dash install. The package provides provides the virt install command for creating virtual machine from the command line. अगर मैं अपनी machine virtual machine command line create करना चाहता हूँ तो मुझे इस कमांड के थ्रू इंस्टॉल करनी पड़ेगी, विर्ट डैश इंस्टॉल की कमांड के थ्रू। आगे मैं उसको डिफरेंट पैरामीटर्स दूंगा कि हार्ड डिस्क कितनी देनी है, सीपीयू कितनी देनी है, सीपीयू के कोर्स कितने देने हैं, अपना ऑपरेटिंग सिस्टम का कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है, उसका आईओसी इमेज कहाँ पड़ा हुआ है, वो सब कुछ वगैरह वगैरह वो सारी मैं उसको यहाँ पे दूंगा। उसके अलावा लिबविर्ट डैश पाइथन है, ये पैकेज क्या काम कर रहा था? This package contains a module dash that permits application written in Python programming language to the use interface supplied by the libvirt libvirt API. जब हमने पिछले पिछले लेक्चर में ये पढ़ा था, पिछले स्लाइड में हमने पढ़ा था लिवर्ट का। लिवर्ट क्या काम कर रहा था, इंटर जो लाइब्रेरीज हैं वो हमारे पास हाइपरवाइजर और होस्ट मशीन के दरमियान इंटरेक्ट कर रही होती हैं। तो वो वो लाइब्रेरीज को जो हैंडल करने के लिए जो पाइथन लैंग्वेज में जो ए पी एस लिखी हुई हैं, वो ए पी एस सारी की सारी किसको अलाउ कर रहा होता है, परमिट एप्लीकेशन को, वो सारा पैकेज कौन यूज़ कर रहा होता है, वो हैंडल कौन कर रहा होता है, लिवर्ट डैश पाइथन का पैकेज है। वो लिवर्ट की जो जितनी भी ए पी एस लाइब्रेरीज हैं वो सारी की सारी उनको हैंडल कर रहा होता है। वो सारी क्योंकि पाइथन लैंग्वेज के अंदर लिखी हुई है तो इसलिए वो सारी इनको इसका पैकेज का नाम जो है लिवर्ट डैश पाइथन है। Virt dash manager, virt dash manager एक टूल है जो हमारे पास वर्चुअल मशीन को की गुई एक्सेस करने के लिए, गुई के लिए यूज़ किया जाता है। It's use the libvirt client library as a management API. जो इसकी मैनेज जो लिवर्ट डैश मैनेजर की जो लाइब्रेरीज हैं उनको उनको मैनेज करने के लिए हमारे पास जो यूज़ टूल होता है वो लिवर्ट डैश क्लाइंट है। This package provide the virt dash manager tool, also known as virtual machine manager. This is a graphical tool for administrating virtual machine. It use the libvirt client library as the management API. उसके अलावा लिवर्ट डैश क्लाइंट है। This package provides the client side API and library for accessing libvirt servers. जो हमारे पास लिवर्ट डैश क्लाइंट क्या कर रहा होता है, जो हमारे पास क्लाइंट साइड के ऊपर जो ए पी आईज आ रही होती हैं वो एक्सेस कर, वो एंड जो लाइब्रेरी होती है वो किसके लिए, सर्वर्स के लिए एक्सेस करने के लिए हमारे पास प्रोवाइड की जाती हैं। The libvirt client client packages package include the which command line tool to manage and control virtual machine and hypervisor from the command line and special virtualization shell. कि हमारे पास इस कमांड के, इस पैकेज के अंदर हमारे पास एक विश की विश की कमांड होती है जो हमारे पास क्या कर रही होती है, कंट्रोल वर्चुअल मशीन्स को कंट्रोल कर रही होती है, हाइपरवाइजर को कंट्रोल कर रही होती है, मैनेज कर रही होती है। और उसके अंदर, और उसके अलावा इसके अंदर डिफरेंस का जो शेल, इसको एक शेल भी, विजुअलाइजेशन शेल भी मिल जाता है। जिस तरह हमारे पास बैश शेल है, सी शेल है, इसी तरह इसका भी एक शेल आ जाता है हमारे पास जिसमें हम अपनी कमांड्स डिफरेंट KVM से रिलेटेड, विश से, लिवर्ट से रिलेटेड चला सकते हैं। इसके लिए जो पैकेजेस चाहिए होते हैं वो yum install virsh dash install libvirt dash python virt dash manager vish virt dash install और लिवर्ट डैश क्लाइंट, इस सारे के सारे हमें पैकेजेस रिक्वायर्ड होते हैं। ये सारे के सारे पैकेजेस हमें रिक्वायर्ड होते हैं जब हमें ये पैकेजेस। इसके अलावा हमने जो तीन पैकेजेस पहले पढ़े थे, कीमू डैश KVM, और लिबविर्ट के, ये भी हमारे पास पैकेजेस हमें KVM जब हम इंस्टॉल करेंगे तो ये सारे पैकेजेस हमें इंस्टॉल करने पड़ेंगे। इसके अलावा हमारे पास वर्चुअलाइजेशन ग्रुप पैकेजेस है। अगर का मैं वर्चुअलाइजेशन इंस्टॉल, मुझे वो पैकेजेस नहीं याद इतने ज़्यादा कि चार पांच पैकेजेस नेम है, ये मुझे नहीं याद है कि मुझे यार इतने पैकेजेस मैं एग्ज़ाम के अंदर किस तरह करूँगा, या ये मैं किसी जब मैं कहीं कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ KVM तो मैं ये किस तरह करूँगा, तो ये पैकेजेस मुझे याद नहीं है। तो इसके लिए सिंपल आसान तरीका कार ये है कि yum group install virtualization tool, ये पूरा का पूरा ग्रुप है वर्चुअलाइजेशन टूल्स का। आप ये कमांड देंगे yum group install virtualization tool तो वो सारे के सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो जाएंगे। Libvirt Qemu dash K V M, libvirt के, उसके अलावा virt, virt dash manager, virt dash install, उसके अलावा लिबविर्ट डैश क्लाइंट, ये सारे के सारे हमारे पास इंस्टॉल हो जाएंगे। और ये टॉपिक जो KVM का टॉपिक है ये एग्ज़ाम के अंदर नहीं आता, एज इट इज़ ये एग्ज़ाम के अंदर ये टॉपिक है ही नहीं, कवर ही नहीं है। सिर्फ रेड हैट के कोर्स के अंदर, RHCSA के कोर्स सेवन के कोर्स के अंदर है। एग्ज़ाम के अंदर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल नहीं आता, ना एग्ज़ाम के अंदर इसका कोई, कोई ना, ना इसका कोई कोर्स है एग्ज़ाम के अंदर। अब हम देखते हैं क्रिएटिंग वर्चुअल मशीन। जब उससे पहले हम क्रिएट नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि अपनी मशीन के ऊपर हम Virtualisation KVM किस तरह इंस्टॉल करते हैं, उसके कौन कौन से पैकेजेस हैं, किस तरीके से इंस्टॉल किया जाता है। उसके बाद हम देखेंगे इसके अंदर किस तरह मशीन तैयार की जाती हैं, मशीन क्रिएट की जाती हैं, फिर मशीन को किस तरह स्टार्ट एंड स्टॉप किया जाता है। इसके अलावा कमांड लाइन भी हम देखेंगे, फिर इसकी यूआई के थ्रू भी देखेंगे सारे के सब। इसके बाद हम देखेंगे इसमें अपनी मशीन का जो वर्चुअल मशीन है उसका क्लोन किस तरह किया जाता है, उसका स्नैपशॉट किस तरह लिया जाता है, उसको किस तरह मैनेज किया जाता है, उसका कंसोल किस तरह एक्सेस किया जाता है। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।